हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग assam direct recruitment का जो Grade 3 और Grade 4 Post का रिटन एग्जाम होने जा रहा है, उस रिटन एग्जाम के लिए Mathematics सब्जेक्ट से मोस्ट इंपोर्टेंट 10 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने Mathematics सब्जेक्ट के ऊपर आप लोगों को दो वीडियो प्रोवाइड किया है। अगर आपने उन दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे आप लोगों को Link मिल जाएगा, आप उस Link के ऊपर क्लिक करके उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर इस चैनल में आप लोगों को इन दोनों एग्जाम का फुल प्रिपरेशन कराया जाएगा। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। पहला क्वेश्चन नंबर 1 में बोल रहे थे कि if small m and small n are whole numbers such that m to the power n is equal to 169, then the value of this is. तो यहां पर देखिए हम लोगों को m to the power n is equal to 169 एक इक्वेशन दिया गया है। इस इक्वेशन को यूज करके हम लोगों को ये जो एक्सप्रेशन है इस एक्सप्रेशन का वैल्यू निकालना है। कैसे करेंगे देखिए, तो यहां पर हम लोगों को दिया गया है देखिए m to the power n is equal to 169। अभी देखिए this implies m to the power n। अब ये जो 169 है इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं 13 स्क्वायर, क्योंकि 13 को हम लोग अगर हम दो बार गुना करेंगे तो 169 होता है। तो 169 को हम लोगों ने लिख लिया 13 स्क्वायर। अभी यहां पर देखिए लेफ्ट साइड में क्या है, m to the power n है और राइट साइड में क्या है, 13 स्क्वायर है। तो यहां पर अगर हम लोग लेफ्ट साइड और राइट साइड को कंपेयर करेंगे तो बेस में क्या है, m है, और यहां पर बेस में क्या है, 13 है। तो यहां से हम लोग कह सकते हैं m is equal to 13। और लेफ्ट साइड में पावर में कितना है, n है, और राइट साइड में पावर में कितना है, 2 है। तो यहां से हम लोग कह सकते हैं n is equal to 2। तो अभी यहां पर m का वैल्यू और n का वैल्यू मिल गया। अभी m का और n का वैल्यू हम लोग इस एक्सप्रेशन में पुट कर लेंगे। तो चलिए पुट करते हैं। हम लोगों को निकालना है m minus n to the power n plus one का वैल्यू। तो m का वैल्यू मिला है देखिए 13, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे 13 minus 1 to the power n का वैल्यू मिला है 2, तो 2 plus 1 this is equal to 13 minus 1 हो जाएगा आपका 12, और 2 प्लस 1 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 3, दैट मीन्स 12 क्यूब आया है। 12 क्यूब मतलब 12 को हम लोगों को 3 टाइम्स गुना करना, गुना करना है। सो 12 को अगर हम लोग 3 टाइम्स गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 1728, और 1728 देखिए आपका ऑप्शन डी में है। तो इस क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन नंबर 1 का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पर दिया गया है, देखिए if small a and small b are positive numbers comma two to the power a is equal to b cube and b to the power a is equal to eight. तो यहाँ पर हम लोगों को दो इक्वेशन दिया गया है, उसके बाद हम लोगों को निकालना क्या है, हम लोगों को इन दोनों इक्वेशन से ए और बी का वैल्यू निकालना है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो पहला इक्वेशन देखिए दिया गया है two to the power a is equal to b to the power three और दूसरा इक्वेशन है आपका b to the power a is equal to eight. अब देखिए इसको रखिए, आप इसको सेकंड वाले को आप यहां पर सिंप्लीफाई करिए। देखिए b to the power a is equal to eight को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एट को हम लोग लिख सकते हैं टू क्यूब, एट को हम लोग लिख सकते हैं टू क्यूब। अब अभी आप सोचेंगे सर एट को आपने टू फोर इंटू टू क्यों नहीं लिखा, तो ये फोर इंटू टू लिख सकते हैं पर लिखने से कोई फायदा नहीं होगा। हम लोगों को एट को कुछ इस तरह से लिखना है, something to the power something लिखना है कि ताकि हम लोग कंपेयर कर सके। अगर एट को आपने फोर इंटू टू लिख लेंगे, आप अगर आप लिखेंगे तो कंपेयर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लेफ्ट साइड में something something to the power something something है, तो राइट साइड को भी हम लोग something to the power something form में कन्वर्ट करना है। तो हम लोगों ने इसीलिए ही एट को टू क्यूब लिखा है, ठीक है। अभी यहां पर सेम देखिए, यहां पर हम लोग कंपेयर करेंगे तो बेस में क्या है, बी है, और यहां पर बेस में क्या है, टू है, तो यहां पर देखिए बी इक्वल टू टू आ गया। लेफ्ट साइड में पावर में क्या है, ए है, और राइट साइड में पावर में क्या है, थ्री है, तो ए का वैल्यू आ गया आपका थ्री। तो हम लोगों को ए और बी का वैल्यू निकालना है, तो यहां पर देखिए निकाल लिया। देखिए ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन ऐसे ही दिया गया है, इसको हम लोगों को यूज ही नहीं करना पड़ा, सिर्फ इस इक्वेशन को यूज करके हम लोगों ने ए और बी निकाल लिया। तो ए का वैल्यू आया है आपका थ्री और बी का वैल्यू आया है आपका टू, और a equal to three b equal to two. देखिए a equal to three b equal to two आपका ऑप्शन बी में है, तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन नंबर टू का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए यहां पर लॉगरिथम का क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां पर इस क्वेश्चन को मैं अच्छी तरह से समझा के आप लोगों को पूरा कंप्लीटली सॉल्व करके दूंगा, आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है। इसमें यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए log x plus log y is equal to log of x plus y। Log मतलब लॉग मतलब लॉगरिथम, इसको लॉगरिथम, इसका फुल फॉर्म होता है आपका लॉगरिथम, शॉर्ट फॉर्म में इसको लॉग एक्स लिखा जाता है। लॉगरिथम अगर आप इसको पूरा पढ़ेंगे तो इसको ऐसे पढ़ेंगे logarithm of x, logarithm of x, ये पूरा स्टेटमेंट को शॉर्ट फॉर्म में लॉग ऑफ एक्स लिखा गया है, ठीक है। अब यहां पर देखिए एक प्रॉपर्टी हम लोग यूज करेंगे। प्रॉपर्टी क्या होता है, लॉगरिथम का बहुत सारा प्रॉपर्टी होता है। एक प्रॉपर्टी ऐसा होता है log of x into y, log of x into y, इसका प्रॉपर्टी होता है आपका log of x plus log of y. तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में log of x plus log of y दिया गया है, तो log of x plus log of y को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं log of x into y। तो इसको रिप्लेस करके हम लोग लिखेंगे log of log of x into y is equal to right side में देखिए दिया गया है log of x plus y। अब देखिए लेफ्ट साइड में log है, राइट साइड में log है, तो log को हम लोग कैंसिल कर देंगे। तो log जब हम लोग कैंसिल करेंगे तो लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड में हो जाएगा आपका x इंटू वाई और राइट साइड में रहेगा आपका x प्लस वाई। अब यहाँ पर देखिए आप ऐसे मत नहीं मत करिएगा, यहाँ से आप ऐसे मत सोचिएगा सर लेफ्ट साइड में log x plus log y से हम लोग log कॉमन ले लेंगे तो रहेगा आपका x प्लस वाई, ये गलत है, ठीक है, ये गलत है, ऐसे log ऐसे आप कॉमन नहीं ले सकते, ठीक है। तो यहाँ पर लॉगरिथम का फॉर्मूला को हम लोगों ने यूज करके ये सेकंड लाइन लिखा है और राइट साइड में जो एक्सप्रेशन था वही यहाँ पर हम लोगों ने रख दिया है। उसके बाद log x और log x कैंसिल हो गया, लेफ्ट साइड में रह गया है आपका x इंटू वाई और राइट साइड में x प्लस वाई रह गया है। अभी यहाँ से हम लोगों को देखिए सिंप्लीफाई करना है, यहाँ से हम लोगों को y का वैल्यू लाना है। तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में x इंटू वाई है और राइट साइड में ये जो y है इसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आएंगे तो ये हो जाएगा आपका minus y is equal to x। This implies अभी लेफ्ट साइड में देखिए एक्स वाई माइनस वाई से हम लोगों को कॉमन मिल रहा है y, y कॉमन ले लिया, y कॉमन लेने के बाद रह गया है आपका x, यहाँ पर रह गया है आपका x, देन माइनस यहाँ पर y कॉमन ले लिया तो यहाँ पर रह गया है आपका one is equal to x। So this implies finally देखिए यहाँ से y is equal to आ गया आपका x और ये x minus one right side में जाएगा तो ये नीचे जाएगा, तो y का वैल्यू आ गया y is equal to x divided by x minus one. अभी देखिए ऑप्शन में देखिए y is equal to x divided by x minus one आपका ऑप्शन डी में है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में यहां पर हम लोगों को दिया गया है देखिए log of 27 is equal to 1.431। तो log of 27 का वैल्यू हम लोगों को दिया गया है, हम लोगों को log of 9 का वैल्यू निकालना है। तो कैसे निकालेंगे देखिए यहां पर भी हम लोगों को एक लॉगरिथम का एक प्रॉपर्टी यूज करना है। तो यहां पर देखिए हम लोगों को दिया गया है log of 27 is equal to 1.431, log of 27 is equal to 1.431। अब देखिए यहां पर log of 27, ये जो 27 है इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं थ्री क्यूब, क्योंकि थ्री क्यूब होता है आपका 27। तो 27 को रिप्लेस करके हम लोगों ने लिख लिया थ्री क्यूब और three cube log of three cube is equal to दिया गया है आपका 1.431। अब यहां पर देखिए हम लोगों को लॉगरिथम का एक प्रॉपर्टी हम लोगों को मिला है log of a to the power m, log of a to the power m, इसका प्रॉपर्टी क्या होता है log of a to the power m, ये जो पावर है ये पावर सामने आ जाता है, तो m सामने आ गया, रह गया क्या, रह गया है आपका log a। तो log of a to the power m को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पावर को हम लोग सामने लेके आ सकते हैं, तो सब पावर को सामने लेके आएंगे, जो रहेगा वही हम लोग लिख लेंगे। तो log of a to the power m is nothing but m log a।
इस प्रॉपर्टी को हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। अब यहाँ पर देखिए लॉग ऑफ ए, 3 को आप ए माने और पावर में भी 3 है, इसको भी आप एम माने, तो यहाँ पर पावर सामने लेके आएंगे, पावर क्या है 3 है तो 3 को सामने लेके आ गया, रह गया क्या, रह गया है आपका लॉग 3, तो is equal to 1.431, 1.431। This implies, अभी यहां से देखिए लॉग 3 का वैल्यू क्या हो जाएगा, log 3 is equal to 1.431 divided by 3, log 3 is equal to 1.431 divided by 3। अभी हम लोगों को निकालना क्या है, देखिए हम लोगों को लॉग ऑफ 9 का वैल्यू निकालना है, तो यहां पर अभी हम लोग लॉग ऑफ 9 को निकालेंगे। तो लॉग ऑफ 9 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए लॉग ऑफ 9 को हम लोग लिख सकते हैं 3 square, this is equal to power में 2 है, 2 सामने आ जाएगा, रहेगा क्या, रहेगा आपका लॉग ऑफ 3, तो 2 लॉग 3 हो गया, this is equal to 2 into log 3। अब लॉग 3 का वैल्यू क्या है, लॉग 3 का वैल्यू है आपका 1.431 डिवाइडेड बाई 3, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे 1.431 डिवाइडेड बाई डिवाइडेड बाई 3, लॉग 3 का वैल्यू पुट कर दिया। अभी आप इसको अगर आप 3 से काटेंगे, 1.431 का जब आप 3 से काटेंगे तो ये हो जाएगा आपका point four double seven, point four double seven. अभी 2 इंटू पॉइंट फोर डबल सेवन करेंगे तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट नाइन फाइव फोर। अब ऑप्शन में जाइए, पॉइंट नाइन फाइव फोर कहां पर है, ऑप्शन सी में है, पॉइंट नाइन फाइव फोर आपका ऑप्शन सी में है, तो क्वेश्चन नंबर 4 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में बोल रहे हैं देखिए which of the following set is equivalent to the set. यहां पर हम लोगों को एक सेट दिया गया है capital A is equal to A B C D E, तो इस सेट का इक्विवेलेंट सेट कौन सा है ये हम लोगों को निकालना है। तो इक्विवेलेंट सेट देखिए कैसे हम लोग कहेंगे इस सेट का इक्विवेलेंट सेट। इस सेट में कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, देखिए इस सेट में 5 नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो हम लोगों को ऑप्शन में से उस सेट को निकालना है जिस सेट में 5 नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स कैसे निकालते हैं, देखिए 1 2 3 4 5, ये जो A B C D E है ये इसको हम लोग कहते हैं एलिमेंट्स। तो इस ए सेट में कितना एलिमेंट्स है, 5 एलिमेंट्स है। तो हम लोगों को इक्विवेलेंट सेट निकालना है, मतलब इक्विवेलेंट सेट मतलब वो सेट जिस सेट में 5 एलिमेंट्स होगा वही हो जाएगा आपका ए सेट का इक्विवेलेंट। आप ऑप्शन में जाइए, ऑप्शन में देखिए पहला ऑप्शन बी में दिया गया, पहला ऑप्शन ए में दिया गया है B is equal to one comma two comma three comma four comma five, इसमें कितना एलिमेंट्स है, 5 एलिमेंट्स है। और बाकी देखिए सभी, बाकी सभी बी सी और डी में जो सेट दिया गया है इनमें आपका 4 एलिमेंट है, इसमें 4 एलिमेंट है, इसमें 4 एलिमेंट है, इसमें 3 एलिमेंट है, तो ये तीनों आपका इक्विवेलेंट नहीं होगा क्योंकि नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो सेम नहीं हो रहा है। तो यहां पर देखिए नंबर ऑफ एलिमेंट सेम हो रहा है, तो ये जो सेट ए है इस सेट का इक्विवेलेंट सेट हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। इक्विवेलेंट सेट देखिए एलिमेंट्स को हम लोगों को कंपेयर नहीं करना है, जस्ट नंबर ऑफ एलिमेंट्स को देखना है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स इसमें था 5, इसमें भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स 5 है, इसीलिए ही यहां पर हम लोगों ने कह दिया है ये जो सेट ए है इस सेट का इक्विवेलेंट सेट है आपका ऑप्शन ए में जो सेट दिया गया है ये वाला। मेरे ख्याल से इक्विवेलेंट सेट का मतलब क्या है और किस तरह से हम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर किया ये आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 को सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहा है देखिए A comma B comma C hired a car for rupees seven hundred twenty and used it for nine comma ten and thirteen hours respectively. Hire charges paid by B are, मतलब ए बी सी तीनों मिलके यहाँ पर एक कार हायर किया सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज में, और उसके बाद ए ने उस कार को नाइन, नाइन आवर्स यूज किया, बी ने टेन आवर्स यूज किया और सी ने थर्टीन आवर्स यूज किया। हम लोगों को ये निकलना है बी अगर उस कार को टेन आवर्स यूज अगर किया तो बी कितना रुपीस पे करेगा, ये हम लोगों को निकलना है। तो कैसे निकालेंगे देखिए, टोटल टाइम देखिए यहां पर टोटल टाइम, टोटल टाइम मतलब टोटल टाइम मतलब क्या हो जाएगा, nine plus ten plus thirteen कर लेंगे तो ये हो जाएगा आपका टोटल टाइम। तो टोटल टाइम कितना आएगा, nine plus ten plus thirteen, total time आ जाएगा आपका थर्टी टू। अभी यहां पर हम लोगों को निकलना है बी ने कितना रुपीस पे करेगा, ये हम लोगों को निकलना है। अब देखिए टोटल टाइम है आपका थर्टी टू, तो टोटल टाइम को हम लोग नीचे लिखेंगे। ऊपर में बी ने कितना घंटा यूज किया, बी ने उस कार को टेन घंटा यूज किया, तो ऊपर में हम लोग लिख लेंगे टेन, और इंटू में, इंटू में कितना रुपीस टोटल था, टोटल आपका सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीस था, तो इंटू में कर देंगे हम लोग सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। मेरे ख्याल से ये जो फॉर्मूला हम लोगों ने लिखा है ये आप लोगों को समझ में आया होगा। ऊपर में हम लोगों ने बी ने उस कार को जितना घंटा यूज किया उसको लिखा, बी ने दस घंटा यूज किया है तो ऊपर में दस लिख लिया, और नीचे टोटल कितना घंटा यूज किया गया है, टोटल थर्टी टू, थर्टी टू घंटा है तो टोटल थर्टी टू नीचे लिख लिया, और इंटू में टोटल रुपीज है आपका सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, तो इंटू में सेवन हंड्रेड ट्वेंटी दे दिया। अभी यहां पर हम लोगों को काट करना है तो फोर से काटेंगे तो फोर एट जार थर्टी टू और फोर, फोर से इसको तो काट, काट नहीं कर सकते, फोर, फोर से इसको काटेंगे तो फोर एटीन जार सेवेंटी टू और जीरो लगा देंगे। उसके बाद यहां पर आप टू से काटिए, टू फोर जार एट और टू फाइव जार इसको काट सकते हैं। फोर से इसको काटेंगे तो फोर फोर जार सिक्सटीन, टू रह गया है ट्वेंटी, फोर फाइव जार ट्वेंटी। तो फाइनली यहां पर आ गया देखिए फाइव इंटू फोर्टी फाइव। आप फाइव इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो कितना आएगा, फाइव इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो ये आ जाएगा आपका two two five. That means B total two hundred twenty five rupees pay करेगा और टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज और टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज आपका ऑप्शन बी में दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन नंबर सिक्स का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहे थे कि if a number is chosen at random from the set, इस सेट से हम लोगों को एक नंबर लेना है, then the probability that the chosen number is a perfect cube is, और वो जो नंबर हम लोग ले रहे हैं इस सेट से वो नंबर एक परफेक्ट क्यूब हो, इसका प्रोबेबिलिटी हम लोगों को निकालना है। तो यहां पर देखिए कैसे निकालेंगे? यहां पर टोटल इस सेट में कितना नंबर से, इस सेट में total 1 2 3 dot dot up to 100, that means इस सेट में टोटल 100 नंबर से, तो टोटल नंबर्स को हम लोग नीचे लिखेंगे। नीचे कितना है लिखेंगे, नीचे टोटल 100 नंबर से तो 100 को लिख लिया। अभी ऊपर में वो नंबर क्या होना चाहिए, वो नंबर एक परफेक्ट क्यूब होना चाहिए। परफेक्ट क्यूब, क्यूब का मतलब क्या है? परफेक्ट क्यूब मतलब एक नंबर परफेक्ट क्यूब हम लोग तब कह सकते हैं अगर वो नंबर एक नंबर का क्यूब हो। जैसे कि 1 एक perfect number, perfect cube number है, क्यों? क्योंकि 1 को हम लोग 1 क्यूब करके 1 मिल सक, मिल रहा है, this means 1 को हम लोग कह सकते हैं ये एक परफेक्ट नंबर है। इसी तरह 8 एक परफेक्ट नंबर है, क्योंकि 8 को 2 क्यूब करने से 8 मिलता है, तो 8 एक परफेक्ट क्यूब नंबर है। इसी तरह यहां पर 27 भी एक परफेक्ट क्यूब नंबर है, क्योंकि 27 को हम लोग 3 क्यूब करेंगे तो 27 मिलता है, तो 27 को हम लोग कह सकते हैं ये एक परफेक्ट क्यूब नंबर है। नेक्स्ट यहां पर 64 एक परफेक्ट क्यूब नंबर है, क्योंकि 64 4 का क्यूब होता है। उसके बाद 125 ये भी एक परफेक्ट क्यूब नंबर है, क्योंकि 125 5 क्यूब करने से आता है। तो इसी तरह ये नंबर ऐसे चलता है। तो परफेक्ट क्यूब नंबर मतलब वो नंबर जो नंबर किसी एक नंबर का क्यूब हो। अब यहां पर ये जो सेट है, ये जो सेट है 1 से लेकर 100 तक हम लोगों को एक नंबर चूज करना है, वो नंबर परफेक्ट क्यूब होना चाहिए। तो यहां पर देखिए perfect cube between 1 to 100 perfect cube कौन कौन सा आ रहा है, 1, 8, 27, 64, 4 नंबर आ रहा है। 125 परफेक्ट क्यूब नंबर है, पर ये इस सेट के अंदर लाई नहीं कर रहा है, तो ब-, इसके बाद वाले जितना भी नंबर से सारे नंबर तो नहीं आएंगे। तो कितना नंबर आ रहा है बिटवीन 1 टू 100, कितना नंबर्स आ रहा है परफेक्ट क्यूब, 1 2 3 4, 4 नंबर्स आ रहा है, तो ऊपर में हम लोग लिख लेंगे 4, और नीचे तो टोटल नंबर से 100, तो नीचे हम लोग 100 को लिख लिया। अभी यहां पर काटेंगे तो 4 1 जार 4, 4 25 जार 100, तो फाइनली यहां पर आंसर आ गया 1/25। और 1/25 देखिए आपका ऑप्शन ए में है, तो इस क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन नंबर 7 का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करते हैं। चलिए, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो ये जो नीचे हमारा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप नंबर पे आप अपना नाम और अपना होम डिस्ट्रिक्ट लिख के सेंड करें। हमारे टीम की ओर से आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ सेंड करा दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए बोल रहा है, देखिए log of root 8 divided by log 8 is equal to, तो ये जो एक्सप्रेशन है इस एक्सप्रेशन का वैल्यू हम लोगों को निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए ऊपर में दिया गया है लॉग ऑफ रूट 8 और नीचे दिया गया है देखिए लॉग ऑफ 8। तो कैसे लिखेंगे, देखिए this is equal to log of root 8 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, रूट 8 को हम लोग लिख सकते हैं 8 to the power half divided by log 8। Log of root 8 था, 8 रूट 8 को हम लोगों ने लिखा है 8 to the power half divided by log 8।
अब अभी अभी हम लोगों ने देखा है पावर को हम लोग सामने लेके आ सकते हैं, तो हाफ पावर में है तो पावर सामने आ गया, रह गया है आपका लॉग एट और नीचे है आपका लॉग एट, तो लॉग एट लॉग एट कैंसिल हो गया, आंसर आ गया आपका वन बाई टू, और वन बाई टू देखिए आपका ऑप्शन डी में है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option D. Next question number nine में बोल रहे हैं देखिए find the odd one from the numbers. यहां पर देखिए हम लोगों को कुछ नंबर्स दिया गया है, इन नंबर्स में से कौन सा नंबर ऑड वन है, ऑड वन है, ये नंबर्स हम लोगों को निकालना है। तो यहां पर अगर आप ऑप्शन को देखेंगे, ऑप्शन ए में 61, बी में 71, सी में 73 एंड डी में 81 लिखा गया है। अब यहां पर देखिए ये जो नंबर्स है, इन नंबर्स में 81 को छोड़ के बाकी सभी नंबर्स क्या है, बाकी सभी नंबर्स आपका प्राइम नंबर है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, यहां पर ये जो नंबर्स दिया गया है इन नंबर्स में सिर्फ 81 को छोड़ के बाकी सभी नंबर्स आपका प्राइम नंबर है। और 81 क्या है, 81 प्राइम नंबर नहीं है, दैट मींस 81 ये सभी नंबर में एक ऑड नंबर है, एक अलग नंबर है, और 81 आपका ऑप्शन डी में है, तो इस क्वेश्चन नंबर 9 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लोगों को समझ भी आया होगा। अभी यहां पर देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्राइम नंबर पता नहीं है, प्राइम नंबर क्या होता है। प्राइम नंबर मतलब वो नंबर जिस नंबर का सिर्फ दो ही फैक्टर हो। प्राइम नंबर मतलब वो नंबर जिस नंबर का सिर्फ दो ही फैक्टर हो, एक तो एक फैक्टर है आपका 1 और दूसरा फैक्टर आपका 2, दूसरा फैक्टर वो नंबर इटसेल्फ, दूसरा फैक्टर वो नंबर इटसेल्फ। जैसे कि देखिए 2 एक प्राइम नंबर है, क्यों? क्योंकि 2 का दो ही फैक्टर है, एक तो है आपका 1 और दूसरा है आपका 2। मतलब 2 जो नंबर है इस नंबर को हम लोग एक ही तरीके से लिख सकते हैं 1 इंटू टू, और बाकी कोई भी प्रोसेस से हम लोग 2 को ऐसे नहीं लिख सकते हैं। जैसे कि 3 एक प्राइम नंबर है, क्योंकि 3 को लिखने का तरीका एक ही है, तो एक ही है 1 इंटू थ्री। इसमें देखिए 3 का दो ही फैक्टर है, एक तो है आपका 1 और दूसरा है आपका 3। अब 4 में आइए, 4 प्राइम नंबर नहीं है, क्यों? 4 को हम लोग लिख सकते हैं देखिए 2 इंटू टू, नेक्स्ट 4 को हम लोग लिख सकते हैं 4 इंटू वन, नेक्स्ट 4 को हम लोग, ये देखिए 4 का फैक्टर देखिए 4 मिल गया, 1 मिल गया, 2 मिल गया, तो 3 फैक्टर हो गया, इसीलिए 4 को हम लोग प्राइम नंबर नहीं कहेंगे। तो प्राइम नंबर मतलब वो नंबर जिस नंबर का सिर्फ दो ही फैक्टर होना चाहिए, एक तो होना चाहिए आपका 1 और दूसरा होना चाहिए आपका ए। अब यहां पर देखिए 81 में आइए, 81 को हम लोग लिख सकते हैं देखिए 1 into eighty one, then nine into nine, eighty one लिख सकते हैं। तो 81 का देखिए फैक्टर आ गया 1, 81, 9, तो 3 फैक्टर आ गया, इसीलिए ही यहां पर 81 को हम लोग प्राइम नंबर नहीं कहेंगे। मेरे ख्याल से यहां पर प्राइम नंबर का कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 को सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 10 में यहां पर देखिए बोल रहा है two numbers are in the ratio two is to three. So दो नंबर्स का रेशियो दिया गया है टू इज टू थ्री। तो अभी यहां पर अगर हम लोग उन दोनों नंबर को मानेंगे तो क्या हो जाएगा, पहला नंबर हो जाएगा आपका ट्वाइस एक्स और दूसरा नंबर हो जाएगा आपका थ्राइस एक्स। तो हम लोगों ने दोनों नंबर को मान लिया ट्वाइस एक्स और thrice x. If their LCM is 48, और उन दोनों नंबर का मतलब ट्वाइस एक्स और थ्राइस एक्स का एलसीएम दिया गया है आपका 48, तो हम लोगों को उन दोनों नंबर का सम निकालना है। आप देखिए अब यहां पर ट्वाइस एक्स और थ्राइस एक्स का एलसीएम कितना होगा, ट्वाइस एक्स और थ्राइस एक्स का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, ट्वाइस एक्स और थ्राइस एक्स का एलसीएम आएगा आपका सिक्स एक्स, और एलसीएम जो आया है सिक्स एक्स, इस सिक्स एक्स का वैल्यू दिया गया है आपका 48। ये दोनों नंबर का एलसीएम कितना दिया गया है 48, और इन दोनों नंबर का एलसीएम हम लोगों को कितना मिला है सिक्स एक्स, तो six x equal to forty eight. So this implies यहां से देखिए एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, यहां से x equal to x equal to आ जाएगा आपका फोर्टी एट बाई सिक्स, और फोर्टी एट बाई सिक्स करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एट, दैट मीन्स एक्स का वैल्यू आ गया आपका 8। तो अभी यहां पर हम लोगों को ये दोनों नंबर का साम निकलना है, तो ये दोनों नंबर को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, twice x plus thrice x करेंगे तो ये हो जाएगा आपका फाइव एक्स। तो अभी यहां पर हम लोग in place of x, x का वैल्यू पुट करेंगे फाइव इंटू एट, और फाइव इंटू एट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 40, दैट मीन्स इन दोनों नंबर का साम का वैल्यू ही आपका 40, और 40 देखिए आपका ऑप्शन बी में है, तो इस क्वेश्चन नंबर 10 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। और मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन नंबर 10 का सोल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.